जमू कश्मीर दे विच शहीद होई जवान दा अज अंतिम सस्कार किता गया जिते फोज दे पूरे रिती रिवाजा दे नाल इसनू अंतिम विदाई देती गई तदाजी के आज ही शहीद दी मृतक दे पेंड पोंची सी जस्तो बाद इस दा अंतिम सस्कार किता गया ताज जदी पेंड दे विच इस शहीद जवान पर दीप दी मृतक दे पोंचेगी जिथे के अंतिम रस्मा देनाल इस्तास ससकार किता जावेगा तांतिम विदाई देन दे लेई पूरे पेंड दे विच दास्दिये के तिरंगे चंडे लगाए गए ने ते पेंड दे विच जिते मातम दा महौल है उत्थे ही इस जवान दी शहादत दे मान वी है तो ने दास्दिये के शहीद दी पतनी प्रेगनेंट है ता खबर सुन दे ही उस दी हालत विगड गई सी जिस तो बाद उसनों हस्पताल दे विच परतिय करवा देता गया सी तो जिमें ही खबर परिवार नों मिल दी है ता उन्ना दावी रो रो के बुरा हाल हो जानता है 27 साल दी उमर सी इस जवान दी जो की देश दे लेखे लगा गया दो साल पेला इन हाले इस्ताफ विया हुया सी ते आतवादियां देनाल एंकाउंटर दुरान इहे शहीद हो जानता है तो नो दास दी है के जीन्ददा रहन वाला सी ये शहीद परदीप आते आज इस दी जमू कश्मीर दे विच शहीद हो जवान दा आज अंतिम सस्कार किता गया जिते फोज दे पूरे रिती रिवाजा दे नाल इसनों अंतिम विदाई देती गई तो दास दी के आज ही शहीद दी मृतक दे पेंड पोंचे सी जस्तो बाद इस दा अंतिम सस्कार किता गया तो जदी पेंड दे विच इस शहीद जवान परदीप दी मृतक दे पोंचे गी जिते के अंतिम रस्मा दे नाल इस दा सस्कार किता जावेगा दान्तीम विदाई देन देलेई पूरे पिंड दे विच दासदिये के तिरंगे चंडे लगाये गई ने ते पिंड दे विच जिते मातम दा महौल है ओथे ही इस जवान दी शहादत दे मान भी है तो उन दासदिये के शहीद दी पतनी प्रेगनेंट है ता खबर सुन दे ही उस ती हालत विगड गई सी जिस तो बाद उसनों हस्पताल दे विच परते करवा देता गया सी ता जमें ही खबर परिवार नों मिल दी है ता उन्ना दा वी रो रो के बुरा हाल हो जानता है 27 साल दी उमर सी इस जवान दी जो की देश देल लेखे लगा गया दो साल पेला इन हाले इस्ताफ विया होया सी ते आतवादियां देनाल एंकाउंटर दुरान इहे शहीद हो जानता है तो नदास दिये के जीन्ददार रहन वाला सी इस शहीद परदीप आते अज इस दी